इंडियन ने बेजी है कश्मीरी ये बंदा वो कहता कि भाई आपने कश्मीर के साथ क्या कर रहे हो ये जरा पहले वीडियो मुलाज़ा फर्माएं उसके बाद मैं उनका कश्मीर भी दिखाऊ उता हूं जिस तरह उन्होंने का कि भाई हम अपने कश्मीर पर बड़ा जलुम कर जिर जलील करने के लिए हम अपना दिखा रहे हैं जरा एक लड़का है उसने मुझे वीडियो बेजी कहता भाई दिखाऊ जरा आप अपने पाकिस्तानी अवाम को ये फोर के वीडियो बन रही है ये देखे अब इस तरह जग देखते जाए है कि क्या कह रहे हैं किरी नगर रही है कल ने देख लिए है जो पड़े फैसले करती है और आज ऐसे हैं कि हार पुडिटिकल पार्टी मिनते करती है फॉज की के आहां में गती तो पूरे पाकिस्तान की कंडिशन भी दिमाग में लागर एक सवाल अपने आप से पूछें क्या पाकिस्तान में रहने वाले लोग सारे खुश हैं मुझूदा गौर्मेंट से मुझूदा अलाग के साथ और कश्मीर इंडिया के साइट है वहां पर डिवैलिमेंट के क्या सूर्टेहाल है उसके बारे में क्या जानते है कुछ इनफर्मेशन है जी बिलकुल है देखे हम लोगों का एक बहुत नेरेटिव बना हुआ है जिसको हम जजबाती है एक इमोशनल नेरेटिव कह देते हैं अब उसका क्या है जणाब हर साल कश्मीर डे की हमारे पास छुटी आ जाती है और हमारी युनिवेस्टी और लोग बाहर निकलकर नारे लगाते हैं हम लेके र पाकिस्तान की साइड ये चाहती है कि जो कश्मीर का एक पुरा खिता है ना वो हमारे पास आए इंडियन्स ये कहते हैं कि हमारे पास आए पाकिस्तान की गवर्मेंट और पाकिस्तान की मीडिया स्पेशली मैं आपको बहुत अप्रिशेट करूँगा मैंने इन से नेरेटिव बेचते हैं कि जो कश्मीरी उन पर बहुत जुलम हो रहा है और भारती फॉज वगएरा उनके उपर बहुत कोई मजालिम ढ़ा रही है उन लोगों के उपर तो हमने उनको वहां सूपर हीरो जा कि हमने उनको बचाना है अब जो इंडियन्स है पैरलिल उनका भी मी अब हमें इसका एक मिड़ पॉइंट देखना है हमें देखना है कि जो कश्मीरी हैं वो कश्मीरी क्या चाते हैं ए क्या वो रेफरेंडम चाते हैं बी वो पाकिस्तान के साथ आना चाते हैं सी वो इंडिया के साथ जाना चाते हैं अगर हम कश्मीरियों से पूछें तो कश् किसी शक्स किसी शक्स का कोई इंटर्वियू अगर आपको मिले जो के बहुत मुश्किल है मिलना अगर आपको मिले मैंने परस्नली भी बात की हुई है उनसे वह कहते हैं कि यार देखो हमें यह फरक नहीं बढ़ता कि हम इंडिया के साथ जा रहे हैं या पाकिस्तान के साथ ज लेंगे आप पेपर टॉक्स के जरीए कोई एक मिड़ पॉइंट निकालें आप एक मिड़ पॉइंट निकालें अगर अलेदा फेक्टर बनाने पर उसका रेफ्रेंडम नहीं करवाया गया इंडिया की तरफ से इंडिया ने कुछ इलीगल हरकतें की है जिसकी वज़ासे हम उनके खिलाब नारे भी लगाते हैं और जो हमारे जायज हैं लगाना क्योंकि अगर आपको ओपन ली बताऊं कि उन्होंने कौन से इलीगल एक्टिविटीज की हैं इलीगल एक्टिविटीज में यह आया था कि जो उन्होंने यूनों के अंदर जब इसका इशू उठा था किश्मीर का तब बात जो ही थी जो आखरी फैसला हुआ था रिफ्रेंडम करवाने का कि रिफ्रेंडम होगा और अगर किश्मीरी इस सपोर्ट में आ गए कि जनाब हमने इंडिया के साथ जाने तो इंडिया के साथ चले जाएंगे यह तुमारे बाप दादा की बता ही जो बाते है ना उससे दुनिया बहुत अलग है उसमें भी जाओ वाटसप यूनिवरस्ट्री को साइड करो फैक्ट प्याओ यह भी बच्च्चा है और पाकिस्तान में कैसे हाले हैं एजूके लेकर आप जानते भी हो तो मैंसे यह कह भ पाकिस्तान की सरकार चला कौन रही है तो आप भी जानते हो पाक आर्मी चला रही है अब आप बोलोगे कि हवावाई बाते कर रहा है नहीं भाई इसका भी मेरे प्रूफ है पाकिस्तान के बहुत बड़े न्यूक्लियर साइंटिस्ट है परवे सुद्बाई करके उन्होंन को और कहीं नहीं नजर आता आप देखें कि यहां पर जो एरलाइन्स हैं बैंक हैं सीमन्ट के कारखाने हैं सड़क बनाने के लिए और्गनाइजेशन्स हैं वो सब फौज की हैं जगा जगा डी एचे हैं और वो डी एचे बढ़ते चले जाएं बढ़ते आयूब खान ने म खत्म हुआ उस दौरान इतनी खराबियां पैदा कर दी फौज ने कि हमसे मशकी पाकिस्तान अलाइदा हो गया समय कतर में क्योंकिए अयूब खान के बाद याया खान आया फिर उसके बाद दो और मार्शल लोगें अब भी फौज ही है जो बड़े फैसले करती है और आज ऐसे है कि हार पुडिटिकल पार्टी मिन्नते करती है फौजगी के आहमें गती तो तो सुना तो बात न जब करो जो तुम्हार पर प्रूफ हो ऐसे हवावाई बाते मत करो थेंक यू पर बिंग हीर बहुत बहुत धन्यवाद